पुराना Bollywood का गीत है, प्यार में हद से गुजर जाना है, आज जीना है तुझको या मर जाना है। इन पंक्तियों में कवि कहना चाहता है कि प्यार में इस हद तक चले जाएं कि किसी दूसरी चीज की फिक्र ही ना हो। ये सिचुएशन रियल लाइफ में भी कई घटनाओं में देखने को मिली है कि एक प्रेमी अपनी प्रेमिका को पाने की चाहत में किस हद तक जा सकता है, या इवन प्रेमिका अपनी प्रेमी के लिए कुछ भी कर जाती है। ऐसे ही प्यार और प्यार को पाने के लिए प्रयोग किए गए हथकंडों की कहानी को दर्शाती है film the song of scorpion, जिस पर आज की चर्चा रहेगी। ऐसा तो कई बार हुआ है कि किसी फिल्म के रिलीज से पहले हमने उसका रिव्यू कर दिया हो, क्योंकि कई बार हमें फिल्म के रिलीज होने से पहले प्रीमियर देखने का मौका मिल जाता है। लेकिन बिना प्रीमियर देखे भी ये पहली बार होगा कि फिल्म के रिलीज से आठ दिन पहले हम किसी फिल्म का रिव्यू करने जा रहे हैं। दरअसल the song of scorpion film 2017 में बनी थी और सेवनटीन्थ लोकार्नो फिल्म फेस्टिवल में दिखाई गई थी, और अब उसके करीब छह साल बाद फिल्म को थिएटर में रिलीज किया जा रहा है, जिसका रीजन क्या है वो फिल्म मेकर्स ही बता सकते हैं, और वो भी तब जब ये फिल्म यूट्यूब पर ऑलरेडी अवेलेबल है। फिल्म के लीड रोल्स में है Golshifteh Farahani, Irrfan Khan, शशांक अरोड़ा, वहीदा रहमान और सारा अर्जुन। अब जब इस फिल्म को फिल्म फेस्टिवल्स के लिए बनाया गया था तो आप समझ सकते हैं कि फिल्म आम कमर्शियल फिल्म जैसी तो नहीं होगी, जहां आपको एंटरटेन होने के लिए गाने, एक्शन, रोमांस देखने को मिलेंगे। ये एक आर्ट फॉर्म की फिल्म है जिसे देखने के लिए पेशेंस की ज़रूरत रहती है, लेकिन एक बार आप इस तरह की फिल्मों के चार्म को समझ गए तो इस तरह की फिल्में एक अलग तरह का सेटिस्फैक्शन दे जाती हैं। दूसरी बात कि ये फिल्म Irrfan Khan की उन फिल्मों में से है जिन्हें अभी तक लोगों ने नहीं देखा है, क्योंकि ये फिल्म रिलीज ही नहीं हुई थी, तो ये भी एक रीजन है इस फिल्म को देखा जाना चाहिए। कहानी राजस्थान की है, जहां बहुत पुरानी प्रथा है कि बिच्छू के कांटे का इलाज मंत्र पढ़कर हो सकता है, जिसे गीत की तरह गाया जाता है। नूरन अपनी दादी के साथ रहती है और नूरन को बिच्छू का जहर उतारने की कला अपनी दादी से मिली है। उसी इलाके में Irrfan Khan यानी आदम नाम का एक व्यक्ति भी है जो नूरन को बहुत पसंद करता है, लेकिन नूरन का उसमें खास इंटरेस्ट नहीं है। सिचुएशन तब खराब हो जाती है जब एक रात बिच्छू का कांटा उतारने के बहाने एक लड़का उसका बलात्कार कर देता है, जिसके बाद नूरन की जिंदगी पूरी तरह से बदल जाती है और अनेकों मोड़ लेती हुई फिल्म अपने क्लाइमेक्स में ट्विस्ट एंड टर्न्स के साथ एक अच्छा सस्पेंस भी लेकर आती है। फिल्म का स्क्रीन प्ले इंप्रेसिव है। वैसे तो आर्ट फिल्म है तो यहाँ कहानी बहुत तेजी से आगे नहीं बढ़ती है, क्योंकि इस तरह की फिल्मों में कहानी को रियलिटी के ज्यादा से ज्यादा करीब रखने की कोशिश की जाती है। ऐसे में शुरुआती आधा घंटा डायरेक्टर साहब प्लॉट डेवलपमेंट और कैरेक्टराइजेशन में ले लेते हैं। यहां तक कहानी में नूरन, उसकी दादी, आदम और उसका दोस्त मुन्ना, इन सब के जीवनचर्या को दिखाने का काम किया गया है। इसके बाद कहानी धीरे-धीरे आगे बढ़नी शुरू होती है। देखिए, एक कॉमर्शियल फिल्म और आर्ट फिल्म के दृश्यों का फर्क साझा करता हूं आपके साथ।
फिल्म में एक सीन है जहां कैमरे में नूरन रेत पर बैठी है और बैकग्राउंड में Irrfan Khan काफी दूर से नूरन की तरफ आ रहे हैं। अब ये कॉमर्शियल फिल्म होती तो इतनी दूर से इरफान को चलकर नूरन तक आने में जो समय लगता उसकी बचत की जाती और इरफान को जल्द से नूरन के पास ले आया जाता, लेकिन यहां ऐसा नहीं था। इस सीन में कैमरा एक जगह रहता है और कोई मूवमेंट नहीं होती और Irrfan Khan दूर से चलकर जब तक नूरन के पास नहीं पहुंच जाते कैमरा उसी फ्रेम में रहता है। तो आर्ट फिल्म्स में इस तरह के सीन्स के कारण ये फिल्में थोड़ी खिंची हुई प्रतीत होती हैं। फिल्म में नूरन और उसके दादी के बीच के रिश्ते को कम समय में बेहतरीन तरीके से दिखाया गया है। उनके बीच की बॉन्डिंग को कम सीन्स में भी पावरफुल तरीके से दिखाया गया है, जिसका रिजल्ट तब फील होता है जब उसकी दादी कहीं खो जाती है और नूरन अकेले अपनी दादी को याद करती रहती है। मतलब आर्ट फिल्म्स में इमोशंस को बेहतरीन तरीके से उभार कर दिखाया जाता है। एक्टिंग की बात करें तो फिल्म में Golshifteh Farahani का बेहतरीन काम देखने को मिलता है। वो इस फिल्म की मेन लीड है। इवन अगर Irrfan Khan को सेकेंड लीड कहें तो ये गलत नहीं होगा, क्योंकि कहानी एक्चुअली नूरन की ही है। गोलशिफ्ता एक ईरानी एक्ट्रेस हैं जो M for mother, body of lies और एक्सट्रैक्शन जैसी फिल्मों में काम करने के लिए जानी जाती हैं। बॉडी ऑफ लाइस में बिना हिजाब के काम किए जाने और कुछ शॉर्ट फिल्म्स और मैगजीन्स में न्यूड शॉट्स देने के कारण ईरानी सरकार ने उन्हें देश निकाला दे दिया था। फिल्म में वो न केवल Hindi बल्कि उनका Rajasthani लिपसिंग भी परफेक्ट लग रहा है। लिपसिंग इसलिए कह रहा हूं कि I guess उनकी आवाज डब की गई हो, but I am not sure. But जो भी है उनकी बेहतरीन एक्टिंग फिल्म में देखने को जरूर मिलती है। इरफान सर की बात करें तो उनकी एक्टिंग पर तो कोई क्या ही सवाल उठाए, उनकी तो आंखें पूरा सीन कर जाती हैं। उनके अंदर सीन्स को बारीकी से समझकर अपनी कला दिखाने का हुनर है। उनके हाव भाव, जेस्चर्स, डायलॉग डिलीवरी सब एकदम नपा तुला रहता है। वहीदा रहमान अपने किरदार को जस्टिफाई करती है, बट हाँ, एक बूढ़ी Rajasthani औरत का कुछ सीन्स में प्योर Hindi भाषा बोल जाना थोड़ा अखरता है। I guess उनके एक्सेंट पर और काम किया जाना चाहिए था। शशांक अरोड़ा भी अपने किरदार को बढ़िया निभा गए हैं और इनके अलावा सारा अर्जुन जो Irrfan Khan की बेटी के किरदार में हैं, उन्होंने भी लाजवाब काम किया है। फिल्म का म्यूजिक अच्छा है। Rajasthani लोकगीत के अनुरूप बीजीएम को तैयार किया गया है जो रेगिस्तानी माहौल को जस्टिफाई करता है। सिनेमेटोग्राफी अच्छी है। रेगिस्तान में बने घरों और उनके रहन सहन का बेहतरीन चित्रण करते हुए फ्रेम में उन्हें उतारा गया है। Anup Singh का डायरेक्शन भी इफेक्टिव है। बाकी ये एक आर्ट फिल्म है जिसे हर कोई इंजॉय करे ये ज़रूरी नहीं, लेकिन जो इस फॉर्म को अच्छे से समझते हैं उन्हें ये फिल्म बेहद पसंद आ सकती है। मेरी तरफ से three and a half stars. Have a nice day.